शक्ति स्टोरी hindustani. आज सत्रह साल पूरे हो रहे हैं और आज सत्रहवीं बार ढलते सूरज की किरणों के साथ मेरी उम्मीदें भी मध्यम पड़ती जा रही हैं, शायद आखिरी बार। आज फिर मैं ज़िंदगी से मायूस हो चला हूँ। आज फिर इंतज़ार की घड़ियाँ पूरी होने को हैं। पता नहीं आज मैं अपने लिए फिर एक और साल का इंतज़ार पसंद करूँगा या अबदी चैन व आराम। इंसान को हमेशा कल से ज़्यादा लगाव होता है। आज में रहते हुए भी इंसान कल में जीता है। बीते हुए कल की यादों में गलता, आने वाले कल की फ़िक्र में परेशान। कौन कहता है इंसान को अशरफुल मखलूक़ात? अरे हमसे तो बदर जहाँ बेहतर हैं ये जानवर और कीड़े मकोड़े, जो हर पल को सही मानों में जीना जानते हैं। और एक हम हैं, यादों को काट छाट कर या तो गुलजार की शक्ल दे देते हैं या एक खारजार बना डालते हैं। जीने के बजाय हर पल को माजी के किसी सांचे में फिट करने की धुन में लगे रहते हैं। क्या दिन थे वो भी। पापा का इस शहर में नया नया तबादला हुआ था और वो मैं हूर कसूर यहाँ आन वारिद हुए थे। बहुतों को मेरा अम्मी को हूर और ख़ुद को कसूर कहना बुरा मालूम होगा। अब मैं उनको क्यों कर ये समझाऊं कि मैंने ख़ुद को हमेशा एक गलती ही जाना और किसी ने कभी मेरी हौसला शिकनी नहीं की। पापा को अपनी नौकरी से इतनी फुर्सत ही कब थी कि वो मुझे प्यार दे पाते, मुझे मेरी पहचान बता पाते या उसे खुद पहचानने में मेरी मदद कर पाते, मेरी खुदी जगा पाते। और अम्मी, अम्मी ने तो सही होने का जैसे ठेका ले रखा था।
वो एक मिसाली औरत थीं, एक कामिल माँ थीं। घर हर वक्त चमचमाता रहता, बच्चा हमेशा शहर के सबसे अच्छे स्कूल में अव्वल आता रहता। शौहर के गेटअप में कभी बाल बराबर भी खामी न होती। पार्टियों की जान वो, क्लबों की शान वो, खाना पकाने में माहिर। अंग्रेजी तो ऐसी बोलती कि अंग्रेज शर्मा जाएं। बात किसी चीज़ की हो रही हो, मिसेस जमशीद अहमद कभी दूसरे नंबर पर नहीं रहती। अदब, तारीख, जुग़राफिया पर तो खैर हर कोई बात कर सकता है। वो तो तिब में डॉक्टरों और साइंस में अच्छे अच्छे साइंटिस्ट और इंजीनियरों को सबक दे देती थीं। कम से कम वो खुद तो यही समझती थी और उनके शौहर भी। बेचारे अपनी किस्मत पर रश्क करते न थकते थे। वाकई अम्मी का हर प्लान बड़ी शान से अंजाम पजीर होता था। जब ब्याह कर आई थीं तो सास ससुर के अलावा दो अदद शादीशुदा नंदें और तीन देवर देवरानियां जमशीद अहमद की रोटियां तोड़ते थे। जमशीद अहमद के वालिद बेचारे एक हादसे में अपने हाथ गंवा बैठे थे। जमशीद अहमद ने पढ़ाई अधूरी छोड़कर ख़ानदान की जिम्मेदारी उठा ली थी। नौकरी के सिलसिले में जगह जगह मारे मारे फिरते, सारी कमाई घर भेजते, खुद को एक वक्त का खाना भी देते शर्माते। सब भाइयों बहनों को अपने अपने खूंटों से बांध चुकने के बाद अब उनकी अपनी बारी आई थी। बीवी एमए पास लाए थे और सारी जिंदगी उसकी डिग्रियों का बोझ अपने सर पर लादे फिरे। बीवी ने आकर हर एक की आंखों में अपने लिए नफरत पाई, मगर हुस्न सुलूक से कुछ ही दिनों में हर एक को राम कर लिया। शौहर को कभी एक पाई भी किसी के हाथ पर न धरने दी, मगर खुद जब भी जाती तोहफे तहाइफ से लदी फंदी। बुढ़िया के मुंह से जिंदगी भर कभी किसी के लिए एक मीठा बोल न फूटा, मगर बड़ी बहू को दुआएं देती नहीं थकती थी। अब न उसे बेटा हाथ से निकलने का गम था, न बेटे की कमाई।
अम्मी का जादू ससुराली रिश्तेदारों पर ही ख़त्म नहीं हो गया था, हर एक पर चलता था। इसकी सबसे बड़ी, सबसे जीती जागती मिसाल मैं हूँ। मैं हमेशा यही समझा किया कि अम्मी ने जादुई छड़ी घुमाई और मैं तैयार हो गया, और हमेशा इसी गम में मुब्तला रहा कि कहीं खफा होकर छड़ी उल्टी घुमाकर मुझे गायब ना कर दें। मैं एक खिलौना, एक चीज़, एक औजार जो मेरे मजाजी खुदा ने अपनी ज़रूरत के लिए तख्लीक की थी। मैं हमेशा एक मिसाली बच्चा रहा। सारी खूबियाँ जो एक अच्छे बच्चे में होनी चाहिए वो मुझ में थीं। गोल मटोल, प्यारा प्यारा, फरिश्ते सा मासूम, कभी ज़िद ना करता, कभी आवाज़ उठाकर बात न करता, कभी किसी बड़े से आंख न मिलाता, कभी अगर खेलता भी तो सिर्फ अच्छे बच्चों के साथ। कपड़े साफ शफाफ रखता, गाली गलौज, गंदी बातें किसे कहते हैं ये मुझे मालूम न था। वक्त से उठता, वक्त से सोता, वक्त से पढ़ता, वक्त से खुश होता, अलगर्ज जो कुछ एक आइडियल बच्चे को करना चाहिए था करता। मेरी पहली गाली साले मैंने दसवीं क्लास में बहते आंसुओं के दौरान उस वक्त दी जब सारी क्लास के लड़के इकट्ठा होकर मुझे मम्मीज़ बॉय मम्मीज़ बॉय चिढ़ा रहे थे। वो तो भला हो मेरी क्लास के उन चंद गंदे बच्चों का कि जिन्होंने ज़िंदगी के कुछ ज़रूरी हकायक मुझे वक्त आने तक मेरे कानों में उंगलियां ठूंस लेने के बावजूद भी बता दिए थे। उंगलियां तो मैं सिर्फ उसी हद तक ठूंसता था कि ऐसा लगे भी कि ऐसा लगे भी कि कानों में आवाज़ नहीं जा रही और आवाज़ जाए भी। दसवीं क्लास मैंने अच्छे नंबरों से पास की और अम्मी ने मुझसे पूछा कि मैं कौन सा मौजू लेना चाहूँगा। पिछले पंद्रह साल से इंजीनियर इंजीनियर का विर्द सुनते आने के बाद अब अगर मैंने हिसाब लेने का कहा तो कुछ अजब नहीं। बारहवीं मैंने शानदार नंबरों से पास की और मुझे तीन चार इंजीनियरिंग कॉलेजों में दाखिला भी मिल गया। बस एक ही दुख की बात थी, कहीं इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं मिली थी।
सिर्फ एक कॉलेज में थी, मगर वो बड़ा और मारूफ कॉलेज होने की बिना पर मुझे वहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स छोड़ इलेक्ट्रिकल ब्रांच भी न मिल सकी थी। अम्मी बड़ी गमज़दा थीं, लगा जैसे टूट गई हों। शायद ये उनकी ज़िंदगी की पहली शिकस्त थी। खैर, उन्होंने संभाला लिया, राय दी कि मैं इसी कॉलेज में दाखिला ले लूं जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स थी। इसी कॉलेज, उस कॉलेज के प्रिंसिपल ने वादा किया था कि अगर मैं फर्स्ट ईयर में अव्वल आ सका तो मुझे इलेक्ट्रॉनिक्स दे देंगे। अब ढाई सौ ऐसे तुलबा में जो पूरे मुल्क के सबसे अच्छे तुलबा में से माने जाते हों, फर्स्ट आना मेरे बस का तो न था, मगर फिर भी मैंने दाखिला ले ही लिया। जी जान से पढ़ाई शुरू कर दी। दिन गुजरे, माह बने, साल पूरा हुआ और अम्मी फिर जीत गई। मैं फर्स्ट आ गया था। वक्त और गुजरा और एक दिन वो आया जब मैं इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर बनकर घर लौटा। बड़ी वाह वाह हुई, बहुत तारीफें हुई अम्मी की। फिर मुझे नौकरी भी मिल गई, हालांकि मुल्क के दूसरे कोने में थी, मगर एक बड़े ही नामवर इदारे में। काम भी दिल लगा कर किया और तरक्की का तमगा लगाकर गर्मियों में छुट्टी लेकर घर वापस लौटा। उन्हीं दिनों पापा की इस शहर में नई नई बदली हुई थी। हमने यानी अम्मी ने जो मकान पसंद किया था वो बड़ा शानदार था। पांच कमरे, एक बड़ा सा लॉन, पीछे एक प्यारा सा बागीचा। लॉन से मंजर बड़ा खूबसूरत दिखता था। एक छोटी सी नदी और उस पर एक पुल। पुल पर सुबह पीछे से जब सूरज निकलता तो बस देखते ही बनता था। आसपास ज़्यादा मकानात न थे। हमसे मुल्हिक मकान में अली साहब रहते थे। नेक, शरीफ और ख़ानदानी आदमी थे। मुझसे कुछ छोटी, दो अदद औलाद के वालिद।
वो ख़ुद तो कम गो और ख़ामोश तबीयत के इंसान थे, मगर फ़ातिमा आंटी और बेटी बेटे ने बड़ा खुला दिल और मुंह पाया था। ज़ैनब ने इस साल बारहवीं का इम्तिहान दिया था और अब्बास नवीं जमात ख़त्म करके नचीत हुआ था। आसपास कुछ और दूसरे पड़ोसी थे जो या तो ख़ुद खरदिमाग थे या हमको खरदिमाग समझते थे। ऐसे लोगों से रब्त ज़ब्त रखने की अम्मी कायल न थीं, लिहाजा ले देकर बस अली साहब का घर ही बचा था। अम्मी के लिए तो किसी का दिल जीत लेना आधे घंटे का काम होता, मगर मुझे ये कारनामा अंजाम देने में हफ्ता भर लग गया। हालांकि अम्मी ने मेरे आने से पहले मिट्टी को नम कर रखा था। माफ़ कीजिएगा। ज़ैनब और अब्बास की छुट्टियां चल रही थीं। दोनों एक दूसरे से सख्त बेजार हो चुके थे। मेरे आने से मानो नई जान पड़ गई। अपने अपने मादूदे चंद दोस्तों सहेलियों को छोड़कर वो मेरे साथ वक्त बिताने लगे। अरे नहीं, यहाँ मैं कुछ ज़्यादा ही कह गया। उनके तकरीबन सब करीबी दोस्त और सहेलियां गर्मी की छुट्टियां बिताने शहर के बाहर गए हुए थे। प्यार लुटाने में और ज़िंदगी से भरपूर माहौल पैदा कर देने में मैं अम्मी के भी पीछे नहीं। अंधा क्या चाहे दो आंखें। एक हफ्ते में दोनों मेरे नाम की माला जपने लगे। एक माह कैसे बीत गया पता ही न चला। भारी मन और भीगी पलकों के साथ हमको जुदा होना पड़ा। अब जो वापस काम पर गया तो वहां दिल ही न लगा। लाख चाहा कि छुपा जाऊं, मगर वो गायब दिमागी, वो खाली खाली नजरें, वो बेवजह की मुस्कुराहटें कहीं किसी से भला छुपती हैं। करीबी दोस्त फौरन ताड़ गए कि दाल में कुछ काला ज़रूर है। मेरा वज़न कम होने लगा, काम में भी गिरावट आने लगी और एक दिन मेरे बॉस ने मुझको अकेले में बुलाकर पूछ ही डाला। पूरी बात तो जाहिर है ना बताई गई, मगर मैंने इंदिया दे दिया।
मेरे बॉस बड़े गहरे आदमी थे, फ़ौरन ताड़ गए। कुछ दिन खामोश रहे, फिर एक दिन बुलाया और बताया कि मुझ पर मज़ीद एक ज़िम्मेदारी डालना चाहते हैं। काम से मैं कभी जी नहीं चुराता, फ़ौरन तैयार हो गया। कहने लगे कि इस काम के लिए मुझको वक्तन फ़वक्तन बाहर भी जाना पड़ेगा और क्योंकि मामला मेरे शहर का है, मुझको आसानी भी रहेगी और घर वालों से भी मिल सकूँगा। अलकिस्सा ये कि मैं घर के काफ़ी जल्दी जल्दी चक्कर लगाने लगा। मेरे और अली साहब के घर में यूं भी घरों पासा ही हो गया था। अब तो ज़्यादा वक्त मैं उन्हीं के यहाँ गुजारता। मेरे काम भी बेहतर होने लगे और बहुत जल्द मैं पहले से कहीं ज़्यादा और अच्छा काम करने लगा। वक्त पर लगा कर उड़ता रहा और हम हम करीब से करीब तर होते गए। हम दोनों में अक्सर झगड़ा भी होता रहता। आमतौर पर ऐसी चीज़ों पर झगड़ा करते कि दूसरे के दिल को ठेस न पहुँचे, जैसे मौसम के ऊपर बात करते। दीनियात पर हम कभी बात न करते थे। मैं कट्टर तो नहीं मगर सुन्नी ज़रूर था और वो कट्टर शिया। जब कुर्बत ज़्यादा बढ़ी तो ख़ानदान वाले हमारी कुर्बत को कुछ कुछ नापसंद करने लगे, मगर शायद तकल्लुफ़न चुप रहे। मुझे घिसी पिटी बातें कहने से सख्त नफ़रत है, मगर उन दिनों वाकई मेरा हर दिन ईद और हर रात दिवाली थी। मेरा आना जाना बराबर लगा रहता। हमारी मुलाकात को चार साल पूरे होने को थे। अब तक हम दोनों की कुर्बत उस मंजिल पर पहुंच गई थी जहां अल्फाज की ज़रूरत नहीं रहती। अपने अपने ख़यालात में मगन घंटों बैठे रहते, न मैं कुछ कहता न वो, मगर बातें होती रहती। जब अल्फाज इस्तेमाल करते तो एक अजीब उथलेपन का एहसास होता।
फिर एक दिन मैं ऑफिस में बैठा काम कर रहा था कि अम्मी का फ़ोन आया। हुक्म सादिर हुआ, फ़ौरन चले आओ। मैंने पूछा, कुछ बताएं भी तो? जवाब मिला, आ जाओ, पता चल जाएगा। इतवार को जब भागते दौड़ते पहुंचा तो घर में खासी रौनक थी। फ्लाइट लेट हो गई थी, इस वजह से जो लोग मेरे बाद आने चाहिए थे वो पहले ही से मौजूद थे। मुझे घेर लिया गया। देखा तो हमारे सारे करीबी रिश्तेदार, ख़ानदान आली और कुछ अजीज़ अक़ारिब के अलावा कुछ नए चेहरे भी नज़र आए। बड़ी मुश्किल से सबको झटक झटका कर अम्मी को अकेले एक कोने में ले जाने में कामयाब हुआ। पूछने पर कि माजरा क्या है, बड़े सुकून के साथ बताया गया कि जनाब ज़हीरुद्दीन khan साहब मैं अपनी दुख्तर और अजीज़ व अक़ारिब देखने दिखाने के लिए आए हुए हैं। मज़ीद यह है कि उनकी तीन अदद फैक्ट्रियाँ, चार अदद कोठियाँ, पांच अदद कारें और खुदा जाने क्या क्या हैं, जिन सब की उनकी लड़की ही अकेली वारिस है। रोशन ख्याल घराना है, इसलिए लड़का लड़की को मिलाने के लिए लड़की को भी ले आए हैं। यही सब जैसे मुझे चकरा देने के लिए काफ़ी न होता कि एक और चरका लगाया गया। बाकी सब लोगों को इसलिए बुलाया गया है कि लगे हाथ मंगनी भी हो जाए। मेरे दिमाग में आंधियां चलने लगी। इस दिन का मुझे हमेशा से डर था। मैं हमेशा से जानता था कि एक दिन यह मौका आकर रहेगा। खुदा ने अपने प्यारों को भी जन्नत में ज़्यादा देर न रहने दिया था, उन्हें भी बहाना बनाकर निकाल बाहर किया था। अरे अगर सब कुछ तेरे ही कहने से होता है तो तेरे चाहे बगैर आदम ने वो फल खाया कैसे? वाह रे मेरे खुदा, जो करवाना चाहता है उस पर मजबूर कर देता है और फिर ये मशहूर करता है कि वो तो इम्तिहान था। अरे अगर ऐसा है तो फिर यह क्यों कि मैं जो हूं वो हूं, मुझे जिससे प्यार है उससे है। मुझे तो अब तक कहीं भी दो रास्ते नहीं नजर आए थे कि तू कहता कि मैंने अपनी मर्जी से ये रास्ता इख्तियार किया है। काम तेरे, सुनवाई हमारी।
मुझे तूने क्यों उस सांचे में ढाल कर नहीं बनाया जिसमें अपनी बाकी मखलूक को बनाया है? क्यों मैं इस लड़की से शादी करके दो चार बच्चे पैदा करके अपनी ज़िंदगी को पाए तकमील पर पहुंचा नहीं मान सकता? क्यों मुझे इस शहर में लाया था? क्यों मुझे गिरफ्तार इश्क किया था? क्यों मेरी पहचान मुझे बताई थी? क्यों मेरी खुद ही जगाई थी? क्यों मुझे अपने ज़मीर की आवाज़ सुनने पर मजबूर किया था? क्यों मुझे ये दुनिया वालों के ढकोसलों से नफरत करने पर मजबूर किया था? क्यों मेरी कुव्वत इरादी बेदार की थी? क्यों मुझे इस नतीजे पर पहुंचाया था कि इंसान के ज़मीर और उसकी रूह पर सिर्फ उन चीज़ों का हक है जिनमें वो यकीन करता है, जो कि वो सच मुच है, जो कुछ वो सच मुच है। क्यों? आखिर क्यों? क्या ज़रूरी था कि मैं इस शहर में आता, उससे मिलता, अपनी रूह की आवाज़ को पहचानता? क्या मैं और कुछ अरसे अम्मी की मोहर बनकर नहीं रह सकता था? आज न मैं अपने आप को पहचानता, न मेरी कुव्वत इरादी बेदार हुई होती, न मेरी आज ये सांप छछूंदर सी हालत होती। क्या मैं इस लड़की के साथ इंसाफ कर पाऊंगा? क्या ये उसके साथ धोखा नहीं? क्या ये मेरे अपने साथ धोखा नहीं? इस शशोपंज में मुब्तला मुझे पता ही न चला कि कब मुझे लाकर लॉन में, जहां सबके बैठने का बंदोबस्त था, बिठा दिया गया, कब मंगनी की रसूमात शुरू कर दी गईं। जब अंगूठी पहनाने की बारी आई तो मैं एकदम से जागा। नहीं, आज या मैं न रहूंगा या मेरा मुखौटा न रहेगा। ये शतरंज की बाजी जो आज तक अम्मी खेलती आई हैं, या तो यह उलट दूंगा या फिर मैं हमेशा हमेशा के लिए रूह मुंजमिद एक शतरंज का मोहरा बनकर रह जाऊंगा। नहीं, मैं अपनी रूह के साथ दगा नहीं कर सकता। मुझे अपनी अम्मी के साथ लाख मोहब्बत सही, अपनी रूह के साथ ज़्यादा है। आज मुझे अपना खौल उतार कर फेंकना है। अचानक मैंने अपनी आवाज़ को गूंजते सुना, नहीं, ये मंगनी नहीं होगी।
सब हैरत के साथ मुझको तकने लगे। अम्मी के चेहरे पर करख्तगी के आसार नुमाया हुए और वो गरजदार आवाज़ में बोली, क्यों? आज तक जो बच्चा उनकी आँख के एक इशारे पर दुबक जाता था, आज मर्द बन चुका था। मैंने जवाब दिया, इसलिए कि मुझे किसी और से मोहब्बत है। अच्छा तो जनाब किसी से इश्क फरमा रहे हैं। पूछ सकती हूँ किससे? एक लम्हे के लिए मैं चुप हो गया। अम्मी ने फिर कहा, फरमाइए जनाब। और और मैंने नाम बता दिया। पापा के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगीं। अली अंकल को काटो तो खून नहीं। महफिल में ऐसा सन्नाटा छाया कि सांसों की आवाज़ें भी समात पर बार गुजरने लगीं। फिर अम्मी ने संभाला लिया, ये क्या बक रहा है तू? बक नहीं रहा हूँ, सिर्फ़ एक हकीकत बयान कर रहा हूँ, जो आप लोगों को बहुत पहले जान लेनी चाहिए थी। यह मेरी ज़िंदगी है, मैं इसको खुद के साथ धोखा करके नहीं जी सकता। इस शादी से तो बेहतर है कि मैं खुदकुशी कर लूँ। बस तो फिर दूर हो जा मेरी नज़रों के सामने से। अब कभी सूरत ना दिखाना मुझे। मर जाऊँ तो मेरे जनाजे को भी हाथ ना लगाना। समझ लूँगी आज मेरा बेटा मर गया। एक मुस्कुराहट सी मेरे लबों पर खेल गई। जी हाँ अम्मी, आज आपका बेटा मर गया है। आज मैं पैदा हो गया हूँ। मैं जा रहा हूँ, वापस उसी वक्त आऊँगा जब आप तलब करेंगी। फिर अली अंकल और फातिमा आंटी की तरफ़ मुड़कर मैंने कहा, मुझे अफसोस है कि मेरी वजह से आपको आज खिफ़त उठानी पड़ी, मगर ये सिर्फ़ मेरी गलती तो नहीं। आप में से किसी ने भी जो इतने ज़ौम के साथ कहते हैं कि ज़िंदगी देखी है, कभी हमारी ज़िंदगियों की तरफ़ एक नज़र भी नहीं डाली। अपने खौल से निकलकर आप लोगों ने कभी हमको देखा होता तो आज ये नौबत नहीं आती। और फिर मैंने उन आँखों को तलाशा जिनकी चमक मेरी ज़िंदगी का मसलक बन गई थी। आज वो आँखें ज़मीन में गड़ी हुई थीं। न हमें अल्फाज की ज़रूरत पहले थी, न आज है।
मैंने कहा, सिर्फ इतना कहूँगा कि इंसान की वफा उस पर ही शुरू और ख़ुद उस पर ही ख़त्म होती है। जो इंसान अपनी रूह के साथ वफा करना नहीं जानता, वो किसी के साथ वफा नहीं कर सकता। वो अधूरा, नामुकम्मल है। मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा हमेशा हमेशा तक। मेरे दिल के दरवाज़े तुम्हारे लिए हमेशा खुले रहेंगे। मगर यह बात कभी ना भूलना, मेरे लिए ना आना, सिर्फ अपने लिए आना। मेरे लिए तुमको कोई कुर्बानी देने की ज़रूरत नहीं। दूसरों के लिए की गई हर चीज़ झूठी होती है। अगर तुम्हारे ज़मीर को, तुम्हारी रूह को सब चीज़ों से बढ़कर मेरी कुर्बत मंजूर है तो ही आना। हर साल इसी दिन सूरज रहते मैं तुम्हारा उस पुल पर इंतज़ार करूँगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। वह दिन है और आज का दिन, बड़ी तब्दीलियां आईं। ज़ैनब की शादी की खबर मुझको मिली, अली अंकल के नाना बनने की खबर भी, पापा की अचानक मौत की भी, और अम्मी के बिस्तर मर्ग पर पहुंचने की भी। इन सब मवाक़े पर मैं इसी पुल पर मौजूद रहा। सब चीज़ों को दूर से खड़ा देखा किया। सबको मालूम होता कि मैं यहाँ खड़ा हूँ, मगर कभी कोई बुलाने न आता। अम्मी ने मौत का खूब डट कर मुकाबला किया। तीन दिन जान लबों पर रखी रही। वो बहत्तर घंटे मैंने इसी पुल पर गुजारे, मगर उस औरत ने मरते दम तक मेरा नाम लबों पर न आने दिया। अपने भाई को सिर्फ इतनी ताकीद की थी कि मुझे जनाजे में न शामिल होने दिया जाए। बाद में किसी ने बताया कि एक मुट्ठी इतनी सख्ती से बंद थी कि चार आदमियों की काफ़ी देर की मुसलसल जद्दोजहद के बाद खुली। उसमें से मेरा वो फ़ोटो निकला जो चार साल की उम्र में लिया गया था।
मैंने बहुत तरक्की की, आज मुल्क का सबसे जाना माना टेक्नोक्रेट हूँ, बहुत जगह घूमा फिरा हूँ, कई ममालिक की सैर की है, कई सुदूर और वुज़रा से मुलाकातें की हैं, अपने मुल्क मिल्लत का नाम सारे जहान में रोशन किया है, मगर कभी इस दिन को नहीं भूला। कहीं भी रहूं, कुछ भी छोड़कर आना पड़े, इस दिन हमेशा इसी पुल पर मौजूद रहता हूँ। जब सूरज के साथ उम्मीद की आखिरी किरण डूब जाती है तो अम्मी के मकबरे पर चला जाता हूँ। हमें हमेशा की तरह उनका कुर्ब मुझ पर जादू कर देता है और मेरी ज़िंदगी में एक और साल का इजाफ़ा हो जाता है। चलो भाई, कब्रिस्तान चलने की तैयारी की जाए। ये चार किरणें जो सूरज की बची हैं वो और कितनी देर साथ देंगी? अरे नहीं, मगर ये कौन चला आ रहा है डूबते सूरज की ललाट पर से? खदोखाल वाज़ेह नहीं। हाँ, उम्र पैंतीस के लगभग होगी, मगर ये चाल, ये पुराज़म कांधे, ये पीरे गर्दों को ललकारता सर, ये किसी टूटे हुए शख्स, किसी ज़िंदगी से हारे हुए इंसान की तो नहीं। मालूम तो यूं होता है कि ज़िंदगी खुद उस इंसान के इंतज़ार में है। अरे अचानक ये सब कुछ मेरी नज़रों से ओझल क्यों हो गया? क्या ये शराब था? क्या मैं ज़िंदगी के सहरा में आखिरी हिचकियां ले रहा हूं? नहीं, अरे नहीं, ये तो मेरे आंसुओं का सत्रह साला बांध टूटा है। नहीं अल्लामा, नहीं, तुमने गलत कहा था। जुल्फ गो सियाह नहीं, मगर खुम तो वही है, हुस्न की शोखियां वही हैं, वही तड़प इश्क में, वही गर्मियां हैं। अब्बास, मेरे अब्बास।